अगर आप ये सोच रहे हैं कि अभी डिनर में क्या बनाएं, कल लंच में क्या बनाएं, तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही स्वादिष्ट Healthy lehsuni palak khichdi की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ।
Green. You like a green kitty?
और ये खिचड़ी इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है ना कि बच्चे हों या फिर बड़े, सब बहुत ही चाव से खाएंगे और वीक में तो एक बार आपसे ज़रूर डिमांड करेंगे कि आप ये वाली खिचड़ी बनाइए। रेगुलर खिचड़ी से इसका स्वाद बिल्कुल अलग होता है, बहुत ही डिफरेंट होता है और काफ़ी ज़्यादा Healthy भी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक कटोरी गोविंदो भोग चावल। गोविंदो भोग चावल में एक बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस होती है, इससे खिचड़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप इसकी जगह पे चाहें तो बासमती चावल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, टुकड़े वाले। उसके साथ ही मैंने यहाँ पर आधा कटोरी ली है छिलके वाली मूंग की दाल और आधा कटोरी येलो मूंग की दाल। आप चाहें तो इसमें कोई और दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब भी खिचड़ी बनाए ना, चावल और दाल का रेशियो इक्वल रखेंगे तो खिचड़ी बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होगी। दाल चावल को मैंने धो करके कुकर में डाल दिया। उसके साथ ही मैंने यहाँ पर दो चुटकी हल्दी और एक चम्मच नमक डाल दिया है। एक दो मिनट तक के लिए इसे भून लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर चावल दाल का चार गुना पानी ऐड कर दिया है कुकर में और ढक्कन लगा करके एक विसल आने तक के लिए हम यहाँ पर इसे पका लेंगे। सिर्फ एक ही विसल लेना है आपको, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि गोविंदो भोग चावल पकने में बहुत कम टाइम लगता है और मूंग की दाल को भी पकने में बहुत कम टाइम लगता है। और इधर दूसरे वाले बर्नर में मैंने टमाटर भूनने के लिए रख दिए हैं, जिसकी हम चटनी बना करके तैयार करेंगे। इस खिचड़ी के साथ जो टमाटर की चटनी है ना, बहुत ही बढ़िया लगती है। एक बंच मैंने यहाँ पर palak लिया, इसे मैंने अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है और पानी में डाल करके छोड़ दिया है ताकि इसमें जो भी मिट्टी वगैरह हो ना वो निकल जाए। और इधर एक विसल आ गया है कुकर में, तो मैं इसे उतार करके साइड में रख रही हूँ। और आज ये जो खिचड़ी है ना वो मैं मिट्टी के हांडी में बनाने वाली हूँ। मिट्टी के हांडी को गर्म होने में टाइम लगता है, तो मैंने इसे अभी चढ़ा करके छोड़ दिया है। और जब भी आप मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल कीजिएगा ना तो आप उसे एकदम लो फ्लेम पे ही चढ़ाइएगा स्टार्टिंग पे, उसके बाद आप उसकी फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। मिट्टी के बर्तन में बना हुआ खाना बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। मैं रेगुलर तो नहीं, लेकिन कभी-कभी ट्राई करती हूँ इसमें बनाने की और बनाती भी हूँ, बहुत ही अलग लगता है। तो आप कभी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं, आपको भी अच्छा लगेगा। और इधर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज, अदरक, मिर्ची, लहसुन सारी चीज़ों को बारीक बारीक चॉप कर लिया है। हांडी हमारी अभी अच्छे से गर्म हो गई है, तो हम क्या करेंगे, इसमें एक बड़ा चम्मच घी ऐड करेंगे। और जब घी गर्म हो जाए तो हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून जीरा, साथ ही एक तेज़पत्ता, एक बड़ी सी दालचीनी, आठ से दस काली मिर्च और हींग। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये सारी चीज़ों को तड़कने देंगे और इसमें ऐड कर देंगे अदरक और बारीक कटा हुआ लहसुन, एक टेबल स्पून के करीब है।
और इसे अब हम क्या करेंगे, हल्का सा लाइट ब्राउन होने तक के लिए भून लेंगे। और मिट्टी के बर्तन में जो खाना है ना थोड़ा धीरे बनता है, तो आपको पेशेंस से काम लेना होगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। और अब हम प्याज को ना हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने तक के लिए भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। अब मैंने लिए यहाँ पर सात से आठ छोटे वाले आलू और ये उबले हुए नहीं है, नॉर्मल कच्चे आलू हैं, इसे कि मैंने छील लिया है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का आलू काट करके ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर दो चुटकी हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर दिया। और इसे दो तीन मिनट तक के लिए ढक के छोड़ देंगे ताकि जो आलू है ना थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। और फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे। आलू डालना यहाँ पर ऑप्शनल है, लेकिन आलू डालने से जो खिचड़ी का स्वाद है ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मुझे ऐसे पर्सनली आलू बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं खिचड़ी में। अगर आपको नहीं पसंद तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इधर टमाटर को मैंने छील लिया है और इसे मैंने खलबट्टे में ऐड कर दिया। साथ ही मैंने एक मिर्च भी भूनी थी और दो लहसुन। इसमें ऐड कर देंगे नमक, चीनी और थोड़ा सा सरसों का तेल। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। चटनी को यहाँ पर थोड़ा सा मैश कर लेंगे और मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ हरा धनिया। और देखिए जो हमारी चटनी है ना टमाटर वाली स्मोकी फ्लेवर, वो बन करके बिल्कुल तैयार है। और आप इस चटनी को पराठे, चीले, राइस, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। सिंपल सी है बट बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। और ये जो palak है ना उसे मैंने सिर्फ और सिर्फ एक मिनट तक के लिए बॉयल किया था, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, नहीं तो इसका जो कलर है ना डार्क हो जाएगा, फिर खिचड़ी आपकी ब्राउन लगेगी देखने में, ग्रीन नहीं लगेगी। और इसे मैंने थोड़ा सा पानी और धनिया डाल करके पीस लिया और ये जो हमारी palak की प्यूरी है ना वो बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। तो इसे अभी हम रखते हैं साइड में। और जो इधर आलू है ना वो भी सॉफ्ट हो गए हैं, छोटे-छोटे आलू थे ना तो इसे पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और जब हम खिचड़ी इसमें ऐड कर देंगे ना तो ये अच्छे से पक जाएगा। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बारीक कटा हुआ मिर्च, जो कि मैं डालना भूल गई थी, अभी मैं ऐड कर रही हूँ। और साथ ही वन बाय फोर कप फ्रोजन मटर ऐड कर रही हूँ। और एक टमाटर को मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट करके ऐड किया है। और आधा छोटा चम्मच मैं यहाँ पर घर का बना हुआ गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। अगर आप मार्केट का ऐड कर रहे हो तो एक चम्मच ऐड कर सकते हैं। इसमें और कोई भी मसाला वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। ये खिचड़ी खुद ब खुद ऐसे ही बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी palak की प्यूरी और इसमें एक उबाल आने देंगे। ये जो खिचड़ी है ना बहुत ज़्यादा अलग लगती है खाने में और बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं इसे बनाने में, फटाफट से बन करके तैयार हो जाती है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी पकी हुई दाल चावल और कंटिन्यूअसली इसे मिक्स करते जाएंगे। अच्छे से जब मिक्स हो जाए उसके बाद हम इसे क्या करेंगे, खुले में ही पाँच से सात मिनट तक के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। इससे खिचड़ी का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और आप देख सकते हैं ये खिचड़ी अभी से ही कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है, बहुत ज़्यादा यमी बनती है और काफ़ी ज़्यादा Healthy भी है।
आप चाहें तो इस खिचड़ी को ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, लेकिन ये lehsuni palak khichdi है ना, इसमें ऊपर से एक लहसुन का तड़का लग जाता है ना, क्रिस्पी क्रिस्पी लहसुन का, तो स्वाद जस्ट दुगना हो जाता है। लेकिन ऑप्शनल है, आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगी कि आप ज़रूर से ये तड़का लगाइएगा, इससे स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। एक टेबल स्पून मैंने घी ऐड किया, उसमें चार से पाँच लहसुन की कलियां बारीक चॉप करके उसे ब्राउन होने तक के लिए भून लिया। थोड़े से काजू और सूखी मिर्च ऐड किए, साथ ही हींग और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और ये जो तड़का है ना, उसे ऐड कर देंगे खिचड़ी के ऊपर। और अब देखिए, वैसे है तो ये खिचड़ी, लेकिन आपके मुंह में पानी आ रहा होगा, I am sure. आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। कुछ भी मसाला वगैरह हमने इसमें यूज़ नहीं किया है, बहुत ही स्वादिष्ट और गजब की लगती है खिचड़ी। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, आप इसके फ़ैन हो जाइएगा।
Green. You like a green kitchen?
और मैंने इसे मिट्टी के हांडी में बनाया है तो इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ गया है। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, फ़ैन हो जाइएगा इस खिचड़ी का। और जब भी घर में बनाते हैं उसके बाद ही आकर के खा करके मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये खिचड़ी की रेसिपी कैसी लगी। साथ में मैंने यहाँ पर दही, मिर्ची के अचार और पापड़ से इसे सर्व किया है, क्योंकि खिचड़ी इन सारी चीज़ों के बिना अधूरी है। कैसी लगी आज की ये रेसिपी मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।